हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल, की हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका Vedantu class 9th and 10 channel पे। एंड आज के सेशन में हम लोग करने वाले हैं linear equations in two variable के वर्ड प्रॉब्लम। वो वर्ड प्रॉब्लम जो आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं, या तो वैसे ही एज it is question आपके पास आएगा या फिर उसके जैसा मिलता जुलता क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेगा। और क्या स्ट्रेटेजीज होती है, क्या ट्रिक्स होती है वर्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की, वो हम आज के सेशन में सीखेंगे। सेशन को एंड तक जरूर देखना क्योंकि लास्ट में आप लोगों के लिए एक बहुत ही अमेजिंग क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए सेशन के एंड में है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और बताना मुझे कमेंट सेक्शन में कि कैसा लगा आप लोगों को सेशन। लेकिन उससे पहले एक बारी मुझे बता दो, क्या मैं आप लोगों को दिखाई दे रहा हूं, सुनाई दे रहा हूं? Am I audible, am I visible? I guess मेरी आवाज आप लोगों तक पहुंच रही है। ये चांद सा रोशन चेहरा आप लोगों को दिख रहा है, है ना? एक बारी मुझे बता दो यार, am I audible, am I visible, है ना? Hello hi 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 Harish, hi Pappu Yadav, hi, क्या बोलते हो? Hello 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 everybody. तो क्या बोलती है पब्लिक, मतलब कैसे हो आप लोग, कैसे हो यार आप लोग, एक बारी बता दो। Hi Riya, hi Anushka, hello hello भैया। स्टार्ट हो गई, हाँ क्लास स्टार्ट हो गई। <laughs> आ जाओ सर, श्री कृष्णा भैया आपके, अरे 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 बस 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 बेटा बस, ठीक है। वो 4 PM वाला सेशन की बातें वहीं पे छोड़ दिया करो। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, है ना। तो जैसे कि आप लोगों को पता है यार, आज अपन लोग वर्ड प्रॉब्लम्स करेंगे pair of linear equations in two variable के, है ना। हाय सर, आज स्मार्ट लग रहे हो। अरे अरे thank you so much, thank you so much Sahyog ji, है ना। वैसे मैं रोज स्मार्ट लगता हूँ, आज ज्यादा स्मार्ट लग रहा हूँ, आपको ऐसा बोलना चाहिए। राधे राधे बेटा, राधे राधे। चलो सेशन स्टार्ट करने से पहले यार फटाफट से वीडियो को एक बार लाइक कर दो, शो सम लव, है ना। और उसके बाद अगर कोई बच्चा नया है इस चैनल पे तो मेक श्योर कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करना, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और मेरा मकसद बेसिकली वर्ड ये नई सीरीज लाने का यही है कि हर बच्चे तक ये सेशन पहुंचे ताकि वो लोग उसका फायदा उठा सके, है ना। तो ये मेरे पूरे के पूरे वीक का शेड्यूल है यार। आज हम लोग pair of linear equations in two variable कर रहे हैं। इससे पहले का अगर कोई सेशन मिस आउट हो गया तो जरूर देखना, क्योंकि सभी सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। स्प्रिंटेक्स चल रहा है आप लोगों के मिड टर्म प्रिपरेशन के लिए, आपको पता है हम लोगों ने नई सीरीज स्टार्ट करी which is Sprintex, तो वो भी जरूर देखना, ठीक है। अरे आज भी हाँ हाँ हाँ, thank you so much. बाकी ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है गाइज, अगर कोई बच्चा मुझे फॉलो वॉलो करना चाहता है, कोई अगर अपने डाउट्स पूछना चाहता है, पर्सनली कनेक्ट करना चाहता है, तो आप लोग मुझसे इंस्टा पे जुड़ सकते हो। उसके अलावा ये वेदांतु का टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप लोग वेदांतु का टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पे इस सेशन की पीडीएफ मैं डालता हूं, हर सेशन की पीडीएफ मैं वहां पे डाल दिया करता हूं। Sir your voice is low, ऐसा क्या?
नहीं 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 यार, एकदम बढ़िया है, एकदम बढ़िया है, ठीक है, दो बार कर दिया लाइक, अरे वाह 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 वाह, ठीक है, आ जाओ। सो लास्ट सेशन में जो हमने वर्ड प्रॉब्लम किया था रियल नंबर का, उसमें आपके पास एक क्वेश्चन था, find the least number which when divided by 35, 56 and 91 leaves remainder 7 in each case. कह रहे कि आपको वो सबसे छोटा नंबर बताना है जिसे हम मान लो वो सबसे छोटा नंबर है x, जिसे मैं 35 से डिवाइड करूं, जिसे मैं इसी नंबर को अगर मैं 56 से डिवाइड करूं और इसी नंबर को अगर मैं 91 से डिवाइड करूं तो मेरा रिमाइंडर हर बारी कितना बचना चाहिए, 7 बचना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को वो बताना है, वो नंबर बताना है, वो सबसे छोटा नंबर बताना है जो इन तीनों नंबर से कंप्लीटली डिविजिबल हो, यानी कि एक ऐसा नंबर जो इससे भी डिविजिबल हो, इससे भी डिविजिबल हो, इससे भी डिविजिबल हो। तो इससे हमें क्या पता चलेगा, देखो यार ऑब्वियस सी बात है, जैसे मान लो मैंने 70 माना, 70 35 से कंप्लीटली डिविजिबल है लेकिन 56 से कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है, है ना। तो आपको ऐसा नंबर बताना है जो इन तीनों से डिविजिबल हो। तो मुझे एक चीज पता चली कि इन तीनों से बड़ा नंबर मुझे ढूंढना है, और मैंने लास्ट सेशन में आपको बताया था अगर कभी आपको कोई बड़ा नंबर अगर आपको ढूंढना पड़ता है तो क्या निकालना पड़ता है, एलसीएम। एलसीएम निकालना पड़ता है। वेरी गुड, कुछ बच्चों के आंसर भी आ गए, वेरी गुड यार, वेरी गुड, अरे thank you so much Harish, है ना। तो इसका मतलब क्या है, मैं एलसीएम निकाल लूंगा इसका 35, 56 और 56 और 91 का। देखो मैं आप लोगों का ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, I guess इसका एलसीएम आया है 3640, अगर मैं गलत नहीं हूं तो 3640, हाँ ये इसका एलसीएम आएगा, ठीक है। अब अगर ये बेटा इसका एलसीएम है तो आप लोगों को ये इसका मतलब क्या है, 3640 को अगर मैं डिवाइड करूं 35 से तो ये इससे पूरा का पूरा डिवाइड हो जाएगा, पूरा का पूरा रिमाइंडर बचेगा 0। लेकिन अगर मैं इसमें 7 ऐड कर दूं, 3640 में अगर मैं 7 ऐड कर दूं तो अब इसका रिमाइंडर कितना बचेगा, 35 से डिवाइड करने पे 7 बचेगा, 56 से डिवाइड करने पे रिमाइंडर कितना बचेगा, 7 बचेगा, 91 से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर कितना बचेगा, 7। ये जो नंबर है 3640 जो एलसीएम है इन तीनों का, ये नंबर इन तीनों नंबर से कंप्लीटली डिविजिबल है, हर बारी आपका रिमाइंडर 0 बचेगा अगर इससे डिवाइड करोगे तो। लेकिन आपको रिमाइंडर कितना चाहिए था, 7, तो आपको 7 ऐड करना पड़ेगा और 3647 इसका आंसर हो जाएगा, है ना। तो ये कुछ बच्चों के नाम है होमवर्क स्टार्स में, जो बच्चे होमवर्क का आंसर लिखते हैं उनको हम इस तरीके से बुलाते हैं। और sir both song was awesome, अरे अरे लास्ट सेशन में गाना भी सुनाया था क्या मैंने? चलो इस सेशन में भी लास्ट में आप लोगों को एक गाना सुनाऊंगा, बहुत अमेजिंग सा, है ना। वेरी गुड भैया आपकी वॉइस, अरे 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 thank you so much, thank you so much, है ना। चलो बाकी अब बात करते हैं आज के सेशन की, है ना, और देखते हैं कि कैसे क्वेश्चंस आप लोगों के पास आएंगे। देखो वर्ड प्रॉब्लम ना बेसिकली आप लोगों के पास एक स्टेटमेंट होती है, है ना, और आपको उस इंग्लिश की जो स्टेटमेंट है आपके पास, उस स्टेटमेंट को आपको किस में कन्वर्ट करना है, मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट करना है, है ना, <coughs> है ना। चलो अब आपको सबसे पहले इसको समझना है कि क्या बोला गया है, उसको एनालाइज करो। कह रहे हैं the sum of the digits of a two digit number is 15। कह रहे हैं कि आपके पास कोई टू डिजिट नंबर है, टू डिजिट का नंबर है और जिनका सम वम आपको दे रखा है 15 के बराबर, है ना, कुछ ऐसा दे रखा है। और फिर आगे की कुछ बातें बोली गई। सबसे पहले आप टू डिजिट का नंबर का फॉर्मेशन सीखो कि बनता कैसे। मान लो आपके पास कोई टू डिजिट का नंबर है 23, तो बेटा ये वाला जो प्लेस होता है इसको बोला जाता है क्या, यूनिट प्लेस, है ना, और ये वाला जो प्लेस होता है इसको बोला जाता है टेंस प्लेस, है ना। अब ये नंबर बनता कैसे, ये नंबर बनता कैसे है, अगर मैं इस नंबर की बात करूं तो ये नंबर बनता है जो टेंस प्लेस पे होता है उसे 10 से मल्टीप्लाई किया जाता है और जो यूनिट प्लेस पे होता है उसे सिंपल 1 से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दिया जाए। टेंस प्लेस पे जो है उसे 10 से मल्टीप्लाई और यूनिट प्लेस वाले को सिंपली ऐड कर दिया जाए। फिर आपके पास इन टाइप के क्वेश्चन में ऐसा भी आता है रिवर्स नंबर। अब रिवर्स नंबर क्या होता है बेटा, ये जो 23 था इसका रिवर्स करोगे तो 32, यानी कि जो यूनिट प्लेस पे था वो टेंस पे आ गया और जो टेंस प्लेस पे था वो यूनिट पे आ गया। और अगर आप इस नंबर की फॉर्मेशन देखोगे तो इस नंबर की फॉर्मेशन ऐसी होगी, जो टेंस प्लेस पे है उसे 10 से मल्टीप्लाई, जो यूनिट प्लेस पे है उसे सिंपली ऐड कर दो। तो ऐसे आप लोगों के पास कोई भी टू डिजिट का नंबर फॉर्म होता है, है ना। ये बेसिक है इस क्वेश्चन का। अब आपके पास क्या बोला गया है कि एक टू डिजिट का नंबर है, है ना। अगर आप लोगों का आंसर आ गया है तो कमेंट सेक्शन में आंसर लिख सकते हो। बहुत सारे बच्चों का आंसर आ भी गया है, which is very good. मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग इतनी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो ना। So this is amazing guys. इसका मतलब आप लोग चीजों को सीख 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 रहे हो। भैया इतना बेसिक, हाँ हाँ हाँ, ये बेसिक है इस क्वेश्चन का, ठीक है ना। अब आ जाओ, कह रहा था sum of the digits of a two digit number. आपके पास दो डिजिट का कोई नंबर है, आपको नहीं पता कौन से वो दो डिजिट्स है, तो आपने क्या किया, let the digit. अब आपको इतना पता है कि एक यूनिट प्लेस पे होगा, एक टेंस प्लेस पे होगा, तो आपने लिखा let the unit digit, जो आपकी यूनिट डिजिट है बी एक्स, जो यूनिट डिजिट है कितनी है, एक्स है। Let the tens digit, जो आपकी टेंस डिजिट है वो कितनी है आपके पास, वाई है, है ना। तो आपका जो नंबर होगा, आपका जो नंबर होगा वो नंबर क्या हो जाएगा बेटा, कोई मुझे बताएगा? जो डिजिट टेंस प्लेस पे है उसे 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे और जो डिजिट यूनिट प्लेस पे है उसे आप सिंपली ऐड कर दोगे। तो ये आपके पास नंबर होगा, जो आपका ओरिजिनल नंबर होगा वो ये होगा। लेकिन उसने क्वेश्चन में ना कुछ बातें और भी बोली है। उसने क्या बोला है, ये जो दोनों डिजिट है उनका सम आपको कितना दे रखा है, 15। तो एक डिजिट आपकी x थी, एक डिजिट आपकी y थी, दोनों डिजिट्स का सम कितना है, 15 आपको दे रखा है। दोनों डिजिट्स का सम आपको कितना दे रखा है बेटा, 15 दे रखा है।
ठीक है। पेन कलर चेंज करो सर, अच्छा सॉरी यार, वो ग्रीन वाला दिख नहीं रहा होगा। तो यूनिट डिजिट आपका x पे है, टेंस डिजिट आपका y पे है, तो जो नंबर है आपके पास वो 10y plus x पे है, ठीक है ना। अब I guess तो दोनों डिजिट का सम आपको दे रखा है 15। अब उसने क्वेश्चन में एक और बात आपको बोली है, और वो बात क्या बोली है, the number obtained by interchanging, interchanging मतलब रिवर्स नंबर। जब मैं डिजिट्स को इंटरचेंज करता हूं तो जो रिवर्सिंग नंबर है, the number obtained by interchanging the digit exceeds the given number by 9। वो जो आपका ओरिजिनल नंबर है उससे 9 एक्सीड कर रहा है, यानी कि उससे 9 ज्यादा है। जब आप नंबर्स को, जब आप डिजिट्स को इंटरचेंज करके जो नंबर आपको मिलेगा वो नंबर जो ओरिजिनल नंबर है उससे 9 ज्यादा है, है ना, ठीक है। अब आ जाओ, तो आपके पास जो रिवर्सिंग नंबर होगा, ये तो आपका ओरिजिनल नंबर है। अगर मैं आपका रिवर्सिंग नंबर निकालूं तो रिवर्सिंग नंबर क्या होगा बेटा, जो टेंस प्लेस पे है वो यूनिट पे आ जाएगा, और जो यूनिट प्लेस पे है वो किस पे आ जाएगा, टेंस प्लेस पे आ जाएगा, यानी कि 10x plus y। तो रिवर्सिंग नंबर कितना है, 10x plus y, और ओरिजिनल नंबर कितना था आपके पास, 10y plus x, 10y plus x plus 9, है ना। अब अगर मैं सारी की सारी टर्म्स को LHS से RHS से LHS में ले आऊं, 10x minus x plus y minus 10y, और इधर बचेगा कितना आपके पास 9, है ना। तो ये बच जाएगा आपके पास 9x minus 9y बराबर किसके बेटा, 9 के। 9 अगर मैं कॉमन ले लूं तो x minus Y आपके पास बचेगा, वो कितना आ गया आपके पास 9, तो 9 से 9 कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बचेगा 1। सो x minus Y की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, 1 आ गई। X minus Y आपके पास अगर 1 आ गया तो अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो पर्पल पेन से। X plus Y आपको 15 दे रखा है और x minus Y आपके पास कितना है बेटा, 9 आ गया है। दोनों इक्वेशंस को एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करो, ऐड करोगे तो 2x आ जाएगा आपके पास, 15 प्लस 9 आपके पास कितना है बेटा, 20 है, 1 है। अरे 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 ये तो 1 है, ये 1 है, देखा। तो ये छोटी छोटी चीजों का थोड़ा ध्यान रखना बेटा, ठीक है। ये 1 है तो दोनों को ऐड करोगे 16, 2 से कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा 8, यानी कि x की वैल्यू कितनी है आपके पास 8। अब अगर x आपके पास 8 है बेटा तो किसी भी इक्वेशन में आप सब्सटीट्यूट कर दो, 8 प्लस y बराबर किसके, 15 के। 8 को अगर मैं इधर शिफ्ट करूं तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 15 माइनस 8, और 15 माइनस 8 कितना हो जाएगा आपके पास 7। तो जो आपका ओरिजिनल नंबर था बेटा वो था आपके पास 10y plus x, y की वैल्यू कितनी आई है आपके पास 7 और x की वैल्यू कितनी आई है आपके पास 8। तो 70 प्लस 8 यानी कि 78 आप लोगों का ओरिजिनल नंबर है, 87 नहीं है, 78 is the original number, ठीक है।
एग्जाम के टाइम पे ही क्यों, क्लास के टाइम पे ही क्यों आते हैं, बहुत गुस्सा आता है। <laughs> कोई बात नहीं मानसी, होता है होता है होता है होता है। हाँ सर 2 मिलियन सुन, या बहुत जल्द 2 मिलियन होने वाले हैं। एंड मेक श्योर गाइस कि आप लोग जो भी बच्चा नया है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एंड लाइक नहीं दिख रहा है मुझे वीडियो पे ज़्यादा, सो मेक श्योर कि आप लोग लाइक भी ज़रूर करें सेशन को, ताकि मतलब मुझे अच्छा लगे। <laughs> तो मुझे अच्छा लगे इसलिए आप लोग लाइक करो। <laughs> ठीक है। हाँ, रिवर्स्ड नंबर is 87, ठीक है ना। तो ऐसे आप लोगों को हाय हाय आर्यन, है ना, मेक श्योर सब्सक्राइब जरूर करना। ऐसे क्वेश्चंस को आपको इस तरीके से करना होता है। अब जो आने वाले जो जितने भी क्वेश्चन है इसको तो मैंने डिटेल में करा दिया। देखो आप लोगों को मैंने एलिमिनेशन मेथड, सब्स्टिट्यूशन मेथड दोनों ही मेथड सिखाए हुए हैं और आप लोगों को आते हैं। आज का जो सेशन है वो सिर्फ वर्ड प्रॉब्लम्स का है, यानी कि मैं सिर्फ आपको इक्वेशन बना के दिखाऊंगा, आपको बताऊंगा कि कैसे आपको सोचना है, है ना। अब आपको मैं सॉल्व करके नहीं दिखाऊंगा, सॉल्व आप इजीली कर लोगे, है ना। पहले क्वेश्चन में कर दिया, हो गया। अब आप लोगों को बस मैं इक्वेशन बना के दिखाऊंगा और सॉल्व आप खुद करके मुझे आंसर बताना। देखो एज वाले जो क्वेश्चन होते हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और सबसे ज्यादा चांसेस आपके पास इन्हीं क्वेश्चन के होते हैं एग्जाम में आने के। The present age of women is 3 years more than 3 times the age of her daughter. 3 years hence the woman's age will be 10 years more than the twice the age of her daughter. Find their present age. कह रहे कि दो लोग हैं यहाँ पे, एक तो वुमेन है और एक उसकी बेटी है, एक उसकी बेटी है, ठीक है। अब उसने क्या बोला है, the present age of women, मान लो बेटी की एज जो है वो x है और वुमेन की एज कितनी है, y है। हमें नहीं पता प्रेजेंट एज, ये कौन सी एज है बेटा, प्रेजेंट। प्रेजेंट यानी कि आज की एज इनकी कितनी है, x और y। अब उसने क्या बोला है, the present age of women is 3 years more than 3 times the age of her daughter. जो वुमेन की प्रेजेंट एज है वो अपनी बेटी की एज के 3 टाइम्स है और उसमें 3 ज्यादा है। ये बोला गया ना, the present age of women is 3 years more than 3 times the age of her daughter. अगर वर्ड प्रॉब्लम समझ नहीं आता है उसको बार बार पढ़ो, तब जाके वो समझ आएगा। ये स्टेटमेंट बार बार पढ़ो। जो वुमेन की प्रेजेंट एज है वो अपनी बेटी की एज के 3 टाइम्स और उससे 3 ज्यादा है, यानी कि y की वैल्यू कितनी है आपके पास, 3x plus 3। एक इक्वेशन बन गई है। अब दूसरी इक्वेशन कैसे बनेगी बेटा, दूसरी इक्वेशन को समझो। 3 years hence, 3 years hence का मतलब क्या है बेटा, आज से 3 साल बाद। 3 इयर्स hence, यानी कि आज से 3 साल बाद। अब बेटा वुमेन की अगर आज एज, वुमेन की एज 3 साल बाद कितनी हो जाएगी? अगर उस महिला की एज आज y years की है तो 3 साल बाद वो y plus 3 years की होगी, क्योंकि यार अगर आज मैं 20 साल का हूं तो 3 साल बाद कितना हो जाऊंगा, 20 प्लस 3 है ना, 23 साल का हो जाऊंगा। और डॉटर की एज 3 साल बाद कितनी हो जाएगी, x plus 3 हो जाएगी। लेकिन उसने क्या रिलेशन बताया है, 3 साल बाद the woman age will be 10 years more than twice the age of her daughter. 3 साल बाद जो वुमेन की एज होगी, जो कि कितनी है y plus 3, वो अपनी बेटी की एज के 2 टाइम्स होगी और उससे 10 साल ज्यादा होगी। यानी कि बेटी की जो एज होगी 3 साल, उसके ट्वाइस से 10 इयर्स ज्यादा होगी। इस इक्वेशन को थोड़ा और सॉल्व करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा 2x plus 6 plus 10। थोड़ा सा और सॉल्व करोगे तो y plus 3 is equals to 2x plus 16 है ना, और 3 को उधर भेजोगे तो y is equals to 2x, 16 minus 3 कितना हो जाएगा, 13 हो जाएगा। एक इक्वेशन ये है, एक इक्वेशन ये है, y is equals to 2x plus 13। दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपके पास x और y की वैल्यू आ जाएगी। बहुत सारे बच्चों का आंसर भी आ गया 33 और 10, ठीक है। हाँ, बहुत सारे बच्चों का सही आंसर भी आ गया 33 और 10। वेरी गुड गाइस, 33 इयर्स और 10 इयर्स। मैं सॉल्व करके नहीं बताऊंगा, बस इक्वेशन बना के दिखाऊंगा आपको, है ना। Amazing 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 amazing. This type of question always come in exam, I always do wrong. Varnika, थोड़ा बैठना इस क्वेश्चन पे और समझने की कोशिश करना कि कैसे करेंगे, ठीक है ना। वेरी गुड, आ जाओ। अब आपके पास क्वेश्चन है ये, 23 spoons and 17 forks together cost इतना rupees, while 17 spoon and 23 forks together cost इतना rupees. Find the cost of spoon and that of <coughs> fork. देखो दो चीजें आपके पास, एक तो है आपके पास स्पून और एक है आपके पास क्या बेटा, फॉर्क, है ना, ठीक है। एक कांटे वाली चम्मच है, एक सिंपल चम्मच है। आपको नहीं पता, अच्छा स्पून आपको कितनी है, 23 स्पून्स हैं और कितने फॉक्स हैं, 17 फॉक्स हैं, ठीक है। और इन दोनों की कंबाइंड जो कॉस्ट है, कोई दुकान पे गया उसने 23 चम्मच खरीदी और 17 स्पून खरीद, फॉक्स खरीदे, और उसके लिए कितने पैसे देने पड़े उसे, 1170, 1170 इतने रुपए देने पड़े, ठीक है। वहीं पे अगर मैं 17 स्पून और 23 फॉक खरीदूं तो उसके लिए मुझे कितना देना पड़ेगा, 1830 रुपए। अब आपको एक स्पून और एक फॉक की कॉस्ट निकालनी है, तो वो कैसे निकालोगे बेटा, आपको अज्यूम करना है let the cost of Cost of one spoon, एक स्पून की जो कॉस्ट है, वन स्पून की जो कॉस्ट है कितनी है, x rupees है। और the cost of one fork, एक फॉक की जो कॉस्ट है वो कितनी है बेटा, y rupees है, है ना। अब अगर एक स्पून की कॉस्ट x rupees है तो 23 स्पून की कॉस्ट कितनी हो जाएगी बेटा, 23x हो जाएगी, है ना। ऑब्वियस सी बात है यार, अगर एक चम्मच की कॉस्ट x रुपए है तो 23 चम्मच की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, 23 इंटू एक्स, है ना। एक फॉक की कॉस्ट y rupees है तो 17 फॉक की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, 17y हो जाएगी। और जब मैं दोनों कॉस्ट को ऐड करूंगा तो वो किसके इक्वल होगा, 1170 के इक्वल होगा, है ना। 1770, 1770 है, 770 है, ठीक है ना। अच्छा, उसी तरीके से बेटा 17 स्पून की कॉस्ट हो जाएगी 17x और 23 चम्मच की फॉक की कॉस्ट हो जाएगी कितनी, 23y, और इनकी कॉस्ट कितनी है, 1830। अब आपको पता है कभी भी अगर आपके कोएफिशिएंट ऐसे इंटरचेंज होते हैं, इसका कोएफिशिएंट यहाँ पे, इसका x का y की जगह पे, y का x की जगह पे, तो आपको इन इक्वेशंस को एक बार ऐड करना है, एक बार सब्ट्रैक्ट करना है। दोनों को अगर मैं ऐड करूं तो आपके पास आएगा 40x plus 40y बराबर कितना हो जाएगा, ये आपके पास 0, 7 और 3 10 को 0, 1 कैरी, 8 और 8 16 को 6, 1 कैरी 3600। दोनों से अगर मैं 40 कॉमन ले लूं तो x plus y is equals to कितना हो जाएगा बेटा, 3600। ये 0 से 0 कैंसिल, इससे ये कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा, 90 आ जाएगा। यानी कि x plus y की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, 90। तो आपके पास एक इक्वेशन आ गई x plus y is equals to 90। शादी वादी में ध्यान मत दो बेटा, इधर पढ़ लो, ठीक है, शादी हो जाएगी हमारी जब भी होनी होगी, ठीक है। अब आपके पास क्या है बेटा, 23x plus 17y, वो किसके बराबर था, 1170 के, सॉरी 770 के, और 17x plus 23y ये किसके बराबर है बेटा, 1830 के। अब आपको इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है, है ना। सब्ट्रैक्ट करोगे तो 23 में से 17 गया तो कितना बचेगा बेटा, 6x बचेगा। 17 में से 23 गया तो -6y बचेगा। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो -60 बचेगा। 6 अगर मैं कॉमन ले लूं तो x minus Y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, -60, यानी कि कितना हो गया ये -10 के इक्वल हो गया। तो आपके पास दो इक्वेशन है, एक है x plus Y 90 के बराबर और एक x minus Y -10 के बराबर। अब इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करो, आपके पास आंसर आ जाएगा।
एक और बार समझा दो, समझ में नहीं आया। मैं एक बार इक्वेशंस देख लेता हूँ सही बनी है कि नहीं बनी है ना। X minus Y, हाँ ठीक है। देखो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। आपने 23 स्पून खरीदे, एक स्पून की कॉस्ट है कितनी, x रुपए, तो 23 स्पून की कॉस्ट कितनी हो जाएगी बेटा, 23x। आपने 17 फॉक खरीदे, एक फॉक की कॉस्ट है y रुपए, तो 17 फॉक की कॉस्ट कितनी हो जाएगी बेटा, 17y। और इन दोनों का जो टोटल खर्चा आया आपके पास वो कितना आया, 1770 का। तो पहली इक्वेशन क्या हो जाएगी आपके पास, 23x plus 17y is equals to 1770। उसी तरीके से दूसरी इक्वेशन बनेगी आपके पास ऐसी, और कभी भी अगर x का कोएफिशिएंट और y का कोएफिशिएंट इंटरचेंज हो जाते हैं, यानी कि पहली इक्वेशन में जो x का कोएफिशिएंट है वो दूसरी इक्वेशन में y का कोएफिशिएंट बन गया है, और पहली इक्वेशन में जो y का कोएफिशिएंट था वो दूसरी में x का कोएफिशिएंट बन गया है, तो आपको ऐसी इक्वेशंस को एक बारी ऐड करना होता है, ये देखो ऐड करना होता है, और एक बारी दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करना होता है ताकि आपके पास रिड्यूस होके सिंपल आ जाए। ठीक है, आ जाओ sir, specially for this chapter आप और क्वेश्चंस लाएंगे क्या? हाँ देखते हैं आज कैसे आप लोग सॉल्व करते हो, है ना, और कैसे आप लोगों के कमेंट्स रहते हैं, तो कमेंट्स के बेसिस पे, है ना, मैं देखूंगा। अगर लाइक्स बहुत ज़्यादा होंगे, कमेंट्स बहुत ज़्यादा होंगे, तो definitely I will <coughs> make few more sessions on this. Now अब देखो स्पीड, डिस्टेंस, टाइम, सारे के सारे क्वेश्चन ना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आज के सेशन में, सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, देखना। आपके पास बोला गया है a train covered a certain distance at a uniform speed. If a train had been 5 kilometre faster it would have taken 3 hour less than the scheduled time. और अगर उसकी स्पीड 4 किलोमीटर से स्लो हो जाए तो वो 3 घंटा ज्यादा टाइम लेता है। चलो समझते हैं। सबसे पहले इन क्वेश्चंस को ना बेटा आपको थोड़ा समझना पड़ता है डायग्राम की फॉर्म में। मान लो ए से लेके बी तक, ए से लेके बी तक का जो डिस्टेंस है वो है ए किलोमीटर, ए किलोमीटर, ठीक है ना। हमें नहीं पता ये कितना किलोमीटर है, मैंने मान लिया ए किलोमीटर। अब कोई ट्रेन है वो x kilometre per hour की स्पीड से जाती है ए से लेके बी तक, तो वो कितने टाइम में पहुंच जाती है? वो पहुंच जाती है y hours में। हमें नहीं पता कितने घंटे में पहुंचती है, लेकिन मैंने मान लिया y घंटे में वो क्या है, पहुंच गई, ठीक है। अगर उसकी स्पीड इंक्रीज हो जाए 5 किलोमीटर पर आवर से, अगर उसकी स्पीड बढ़ जाती है, ऑब्वियस सी बात है यार, अगर मैं तेज तेज भागूंगा तो मैं जल्दी पहुंच जाऊंगा, और कितनी जल्दी पहुंचूंगा, जो पहले टाइम था उससे 3 घंटे कम में मैं पहुंच जाऊंगा, ठीक है। लेकिन अगर उसकी स्पीड 4 किलोमीटर पर आवर से स्लो हो जाए, स्लो का मतलब क्या है, इंक्रीज का मतलब क्या है, स्पीड क्या हो गई है, बढ़ गई है, बढ़ गई है यानी कि ऐड करोगे। स्लो का मतलब क्या है बेटा, स्लो का मतलब क्या है, स्पीड कम हो गई, पहले x थी तो अब कितनी हो गई है उसकी स्पीड, x minus 4, y नहीं x -4, ठीक है, 4 किलोमीटर पर आवर से उसकी स्पीड क्या हो गई है, कम हो गई है। तो अब जो उसको टाइम लगेगा वो कितना लगेगा, 3 घंटे ज्यादा टाइम लगेगा। तो पहले जो टाइम लग रहा था कितना था, y hours का टाइम लग रहा था, अब उसको कितना टाइम लगेगा, y plus 3 hours. क्या ये क्वेश्चन समझ में आया आप लोगों को? कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है वो भी बता दो, जो क्वेश्चन मैं नहीं करा रहा वो इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ठीक है, हाँ। तो ये है, तो बेसिकली आपके पास एक ट्रेन थी, वो यहां से ए से लेके बी तक जाती है, आपको डिस्टेंस नहीं पता, आपने मान लिया ए किलोमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। अगर वो ट्रेन, अभी वो ट्रेन कितनी स्पीड से चल रही है, x kilometre per hour की स्पीड से चल रही है, और कितनी देर में वो पहुंचेगी, y hours में वो पहुंचेगी। अगर मैं ट्रेन की स्पीड को बेटा 5 किलोमीटर से बढ़ा दूं तो ऑब्वियस सी बात है मुझे कम टाइम लगेगा, और कितना टाइम में पहुंचेगी, y minus 3, क्योंकि पहले y hours थे। लेकिन अगर मैंने ट्रेन की स्पीड को 4 घंटे से कम कर दिया है, स्लो कर दिया है, तो पहले जो टाइम लगता था उससे 3 घंटे फालतू का टाइम लगेगा। क्वेश्चन समझ में आ गया? क्वेश्चन समझ में आ गया रीना जी? अब I guess आपको समझ आ गया होगा, है ना, ठीक है, हाँ। तो ये क्वेश्चन था। चलो अब उसके अलावा, अब उसके बाद आप लोगों को एक चीज पता होनी चाहिए, distance is equals to speed into time. बस ये फॉर्मूला याद रखना, distance is equals to speed into time. तो पहले वाले केस में आपके पास 3 केसेस है वैसे। ये वाला डिस्टेंस कितना है बेटा, a is equals to speed कितनी है x और टाइम कितना है बेटा y। तो ये आपके पास a की वैल्यू आ गई, a यानी कि आपका डिस्टेंस कितना है x into y। दूसरे वाले केस में आपके पास डिस्टेंस कितना है बेटा, डिस्टेंस सेम है, आपकी स्पीड कम और ज्यादा हो रही है, स्पीड कितनी है x plus 5 और टाइम कितना है बेटा y minus. तीसरे वाले केस में आपका डिस्टेंस वही है a, speed कितनी है x minus 4, speed कम हो गई है और टाइम क्या है y plus 3। तो आपको यही फॉर्मूला हर जगह लगाना है, बस ये a की वैल्यू ना इन दोनों इक्वेशन में x y x y substitute कर देनी है। समझते हैं कैसे। तो a is equals to कितना था आपके पास x plus y, x plus 5 into y minus 3, है ना। इसको थोड़ा सॉल्व करोगे, a की जगह पे मैंने xy substitute किया क्योंकि डिस्टेंस इतना है। Now x into y कितना हो जाएगा बेटा xy, x minus 3 कितना हो जाएगा minus 3x, 5 plus y 5y minus 15। इसको सॉल्व करोगे इतना, इसको LHS से RHS में भेजोगे ये कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा 0 is equals to minus 3x plus 5y minus 15, है ना। सब कुछ इधर से इधर उठा के ले आओ तो पॉजिटिव हो जाएगा 3x, 5y negative रहेगा और 15 भी इधर आके पॉजिटिव हो जाएगा, इधर बचेगा 0। तो ये आपके पास क्या है, ये आपके पास क्या है, पहली इक्वेशन बन गई।
अब जब आपके पास एक इक्वेशन बन गई, अब आपको दूसरी इक्वेशन कैसे बनानी है दूसरी कंडीशन में। जब आपकी स्पीड क्या है 4 किलोमीटर से कम हो गई है और टाइम कितना है आपके पास 3 घंटे से बढ़ गया है, है ना। अब आपको पता है डिस्टेंस कितना है, x into Y के इक्वल है, is equals to x into y, x y, x को 3 से मल्टीप्लाई कराओगे तो 3x, 4 को y से मल्टीप्लाई कराओगे तो -4y, 4 को 3 से मल्टीप्लाई कराओगे तो -12। xy से xy cancel हो गया, इधर बचेगा 0 is equals to 3x minus 4y minus 12। अब आपके पास बेटा ये दो इक्वेशन बन गई है। हाँ सर आपके कितने बच्चे? बेटा दो बच्चे मेरा, एक का नाम है पप्पू, एक का नाम है सप्पू, है ना। आ जाओ, ठीक है। तो ये आपके पास इक्वेशन बन गई है। अब आप इन दोनों इक्वेशन को किसी भी मेथड से सॉल्व करो, सब्स्टिट्यूशन, एलिमिनेशन, जो दिल में आता है उस मेथड से सॉल्व करो और आपके पास आंसर आ जाएगा। जब आपके पास x और y की वैल्यू आएगी, मैं आपको x और y की वैल्यू बता देता हूँ। y आपके पास 27 है, x आपके पास 40 है, है ना। तो y आपके पास कितना है 27 है और x आपके पास कितना है 40 है। किसी भी इक्वेशन से आप सॉल्व कर सकते हो। आपको बताना था find the length of the journey, यानी कि आपको डिस्टेंस बताना था। डिस्टेंस कितना था आपके पास x into Y, तो x की वैल्यू 40 और y की वैल्यू 27। तो जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कराओगे 1080, कुछ कुछ बच्चों का आंसर आ रहा था 1080 kilometre. Very good very good. भैया कोई क्वेश्चन इजी होता है पर लेंदी होता है तो बहुत गुस्सा आता है। हाँ हाँ आता है, मुझको भी आता है। ट्रेन भी लाइक कभी कभी ऐसा लगता है कि अपुनिच भगवान है, जब मेरा मन करेगा तब मैं स्लो हो जाएगा और जब मेरा मन करेगा तब मैं तेज हो जाएगा, है ना। हाँ चलो ठीक है ना जी। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे। आ जाओ now <clears throat> speed distance time से एक और क्वेश्चन, एक बारी क्वेश्चन पढ़ लो आप लोग, है ना। मैं पानी पी लेता हूं क्योंकि जल ही जीवन है, है ना। चलो आ जाओ। Two people are 16 kilometre apart on a highway road. एक रोड है, ये क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से समझना। एक रोड है, ये ए है, इसके जैसा मैंने कल स्प्रिंटेक्स में भी एक क्वेश्चन कराया है। इन दोनों पॉइंट्स के बीच का जो डिस्टेंस है कितना है 16 किलोमीटर। दो लोग खड़े हैं ए और बी पे, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है कितना है 16 kilometre. They start walking at the same time, दोनों ने एक साथ चलना शुरू किया, दोनों ने एक साथ क्या किया, चलना शुरू किया, ठीक है। If they walk towards each other with the different speed, they will meet in 2 hours. अगर वो एक दूसरे की तरफ चलेंगे, मतलब ये यहां से ऐसे चल रहा है और ये यहां से ऐसे चल रहा है, एक दूसरे की तरफ चलेंगे, तो मान लो वो यहां से लेके यहां तक पहुंचा और ये वाला पॉइंट यहां से लेके यहां तक पहुंचा, ठीक है। अच्छा, इसकी स्पीड मैंने मान ली है x kilometre per hour, इसकी स्पीड मैंने मान ली है y kilometre.
तो जैसे ही वो यहां पे पहुंचेंगे, कितने घंटे में पहुंचेंगे, 2 आवर्स में ये दोनों के दोनों यहां पे पहुंचेंगे। अब मान लो इसने यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस कवर किया, ए डिस्टेंस कवर किया, यानी कि यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है बेटा, ए है। तो ये बाकी का बचा हुआ डिस्टेंस 16 माइनस ए नहीं हो जाएगा, क्योंकि पूरा का पूरा 16 था, 16 में से ए चला गया, तो ये बचा हुआ डिस्टेंस कितना है, 16 माइनस ए किलोमीटर। अभी मैं क्वेश्चन समझा रहा हूं आपको, तो ध्यान से समझना, ठीक है। ये तो थी पहली कंडीशन। अब आ जाओ दूसरी कंडीशन पे। दूसरी कंडीशन पे वही दो पॉइंट है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। अब क्या बोला गया है, had they walked in the same direction with the same speed as before they would have meet in 8 hours। क्या कह रहा है अब वो कह रहा है कि अगर ये दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में चले, सेम डायरेक्शन मतलब ए इधर जा रहा है और बी भी इधर जा रहा है, अगर ये दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में चलते हैं तो मान लो इस पॉइंट पे यहां आगे चल के वो कहीं पे मिल रहे हैं, इस पॉइंट पे वो दोनों के दोनों मीट कर रहे हैं, तो ए ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, यहां तक आया पहले वो, फिर ये वाला डिस्टेंस ट्रेवल किया। मान लो ये बी है, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस बी किलोमीटर है, तो बी वाले ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, सिर्फ बी किलोमीटर, लेकिन ए वाले ने यहां से लेके यहां तक जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो कितना, 16 किलोमीटर तो ये था, और उसके साथ साथ ये वाला बी किलोमीटर भी कवर किया, तो ए ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, 16 प्लस बी। और इस पॉइंट तक पहुंचने में उन्हें कितना टाइम लगा बेटा, 8 आवर्स का टाइम लगा। क्वेश्चन समझ में आया आप लोगों को? एक बारी मुझे चैट सेक्शन में बता दो क्वेश्चन समझ में आया या नहीं, ठीक है। सर जब ये दोनों सेम स्पीड से सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो इनकी वेलोसिटी क्यों नहीं करते, क्यों इन्हें वेलोसिटी क्यों नहीं कहते? बेटा वेलोसिटी जो होता है ना, that is a different thing, मतलब जब आप हायर ग्रेड्स में जाओगे तो आपको पता चलेगा वो अलग है, है ना। हाँ सही कह रहे हो आप, जब हम डायरेक्शन की बात करते हैं तो वेलोसिटी आना चाहिए, बट मैथ्स में हम लोग इसको सिर्फ स्पीड की ही तरीके से समझते हैं, ठीक है ना। आ जाओ, है ना, क्वेश्चन समझ में आ गया। तो ये बहुत सिंपल सी चीज है, यानी कि मुझे यहां से एक चीज समझ में आती है कि अगर अब मुझे पता है क्या, distance is equals to speed into time होता है, है ना, distance is equals to speed into time होता है। इस वाली कंडीशन में, इधर वाली कंडीशन में अगर मैं ए की बात करूं तो ए वाले का डिस्टेंस कितना था, a, distance is equals to speed कितनी थी, x, और टाइम कितना लगा इसको यहां तक पहुंचने में, 2 घंटे। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, 2x आ गई, है ना, ए की वैल्यू कितनी आ गई, 2x आ गई, ठीक है। अब अगर मैं बी की बात करूं इसी कंडीशन में, बी का डिस्टेंस कितना था, 16 माइनस ए, स्पीड कितनी थी y, और टाइम कितना था 2y, 2 hours, है ना। अब ए की जगह पे अगर मैं 2x substitute कर दूं तो 16 minus 2x is equals to 2y, तो यहां से 2 को अगर मैं उधर शिफ्ट कर दूं 2x को, तो 16 is equals to 2x यहां आके पॉजिटिव हो जाएगा प्लस 2y हो जाएगा। 2 अगर मैं दोनों से कॉमन ले लूं बेटा तो आपके पास बचेगा x plus y is equals to 16। 2 से ये कैंसिल करोगे तो x plus y की वैल्यू आ जाएगी आपके पास कितनी बेटा, 8।
एक इक्वेशन मिल गई मुझे केस 1 से। अब एक इक्वेशन मिलेगी मुझे यहां से, जो B का डिस्टेंस है, B ने यहां से लेके यहां तक चला है। अगर मैं B की बात करूं तो B का डिस्टेंस कितना है, B distance is equals to speed, speed कितनी है 7 और टाइम कितना लगा है बेटा उसको 8 घंटे का, तो यानी कि B is equals to 8y हो गया। अब अगर मैं A की बात करूं, A का डिस्टेंस कितना है 16 प्लस B, है ना, इतना डिस्टेंस चलता है ना वो 16 plus B is equals to speed कितनी है A की स्पीड है x और टाइम कितना लगा है इसको 8 घंटे। अब यहां पे b की जगह पे अगर मैं 8y लिख दूं is equals to 8x, अब ये 8y को उधर भेजोगे तो 16 is equals to 8x minus 8y हो जाएगा। 8 अगर दोनों से कॉमन ले लूं तो 16 is equals to 8 अगर मैं दोनों से कॉमन ले लूं तो x minus y, और ये कितना आ जाएगा 2 के इक्वल, तो 2 is equals to x minus, एक इक्वेशन आपके पास ये है, एक इक्वेशन ये है, तो x plus Y आपके पास 8 के बराबर है और x minus Y आपके पास 2 के बराबर है। दोनों इक्वेशंस को आप किसी भी मेथड से सॉल्व करो, ठीक है, और जीतो वाटर बोतल। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल, दोनों इक्वेशंस को जब आप सॉल्व करोगे बेटा आपके पास x और y की वैल्यू आ जाएगी 5 और 3, है ना। तो एक की स्पीड है 5 किलोमीटर पर आवर, एक की स्पीड है 3 kilometre per hour. Very good guys, very good, है ना। समझ में आया ये क्वेश्चन? एक बारी मुझे बता दो जरा ये क्वेश्चन समझ। देखो ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके पास और बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। I hope मैंने थोड़ा इजी वे में समझा दिया हो आपको, है ना। सो समझ में आया ना, एक बारी मुझे बता दो। ट्रिगो का लेक्चर 2 सैटरडे को होगा बेटा, सैटरडे को है, है ना। Very good guys. और अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है तो मेक श्योर कि सब्सक्राइब जरूर करना जो भी नया है, है ना, और चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। आपकी हैंडराइटिंग इतनी अच्छी कैसे है भैया, अपनी बहन को बता दो कुछ टिप्स। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देखो बहुत मेहनत करके मेरी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी हुई है। <laughs> चलो, सो मोस्ट प्रोबेबली ये आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन होगा, है ना। तो इस क्वेश्चन को समझते हैं और देखते हैं कि कैसा ये क्वेश्चन है, कैसे आप इसको करेंगे। RS Agarwal है क्या? हाँ, RD Sharma, RS Agarwal के क्वेश्चंस की सीरीज एक अलग चल रही है जिसमें मैं RS Agarwal और RD Sharma के क्वेश्चंस आपको कराता हूँ, जिसका नाम है VIP। और I guess quadratic equation का हो चुका है या होगा, हो चुका है I guess. अब AP की बारी है। चलो, the ratio of the incomes of two person is 11:7 and the ratio of their expenditures is 9:5. If each of them manages to save 400 rupees, देखो क्या कह रहे हैं, दो लोग हैं, एक है A और एक है B। अब बेटा इनकी कुछ इनकम होगी, है ना, इनकी कुछ इनकम है दोनों की, जो भी है। आपको एक चीज पता होनी चाहिए, जो इनकम होती है वो किसके बराबर होती है बेटा, सेविंग प्लस एक्सपेंडिचर के, है ना। या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, अगर मैं इनकम में से एक्सपेंडिचर घटा दूं तो मेरा सेविंग बच जाएगा, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है आज के सेशन का। जो भी इनकम होती है जब मैं उससे एक्सपेंडिचर घटा दूं तो मेरे पास क्या बचता है, सेविंग बचता है, है ना। आ जाओ, अब आपको क्या बोला गया है, अब आपको क्या बोला गया है कि अगर दो लोग हैं, दोनों की इनकम का रेशो कितना है बेटा, 11:7 है, 11:7 है, है ना, 11:7। तो इसका मतलब क्या है, ए की इनकम कितनी हो जाएगी बेटा, 11x, क्योंकि कभी भी अगर आपके पास रेशो दिया होता है उसको किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करना होता है, और बी की इनकम कितनी है, 7x है, ठीक है। अब आ जाओ, अब उनकी एक्सपेंडिचर का रेशो आपको दे रखा है, एक्सपेंडिचर का रेशो कितना है बेटा, 9:5, 9:5, ये इनके एक्सपेंडिचर का रेशो है। अब अगर कभी भी आपको रेशो दिया जाए तो आपको किसी वेरिएबल से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, लेकिन एक्स वेरिएबल आप यूज कर चुके हो तो कोई और वेरिएबल आप यूज करो। तो इसका एक्सपेंडिचर कितना है 9y और इसका एक्सपेंडिचर कितना है 5y, यानी कि ए की इनकम है 11x और ए का एक्सपेंडिचर है 9y। तो अब आपको पता है सेविंग किसके बराबर होता है, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर के। तो ए की अगर मैं बात करूं, ए ने कितने रुपए सेव किए, 400 रुपए सेव किए, लिखा हुआ है दोनों ने 400 रुपए सेव किए। ए की इनकम कितनी है बेटा, 11x, ए की इनकम कितनी है बेटा, 11x, और एक्सपेंडिचर कितना है ए का, 9y, 9y उसका एक्सपेंडिचर है। अब अगर मैं बी की बात करूं, बी ने कितने रुपए बचाए, 400 रुपए बचाए, है ना, लेकिन बी की इनकम कितनी है, 7x, B की इनकम कितनी है 7x और बी का एक्सपेंडिचर कितना है 5y। बस बेटा ये दो इक्वेशन है, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लो किसी भी मेथड से, हो जाएगा। समझ में आया? एक बारी जरा मुझे बता दो, हो जाएगा या नहीं होगा? अब इसके आगे समझ में आया या नहीं आया इतना बता दो। विश्वा मेरी हैंडराइटिंग भैया जैसी ही है ऑलमोस्ट। अरे वाह, very good very good very good, है ना, समझ में आया? यस यस तनिषा, बिल्कुल कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं। ऐसे सवाल मत पूछा करो यार, मैं शर्मा जाता हूँ। आ गया समझ में आया? किसी बच्चे को समझ में नहीं आया तो बताना, पहले वाला समझ नहीं आया क्वेश्चन, ठीक है। देखो मैं आपको ना एक चीज बताता हूँ, देखो ऑनलाइन लर्निंग की ये सबसे बड़ी खासियत होती है कि बेसिकली देखो मेरे को रिपीट करने में कोई दिक्कत नहीं है, मैं अभी भी उसी तरीके से रिपीट करूंगा जैसे मैंने पहले कराया था, और दो बारी I guess मैं एक्सप्लेन भी कर चुका हूं। तो आप लोगों से छोटा सा एक रिक्वेस्ट बस ये है कि अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता ना तो उस वाले पार्ट को आप एक बारी फिर से देखो, है ना, एक बारी फिर से देखा करो, क्या पता तब समझ में आ जाए। बट मैं फिर भी एक बारी बता देता हूं, इस वाले क्वेश्चन में क्या था बेटा, आपके पास दो लोग थे, यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस था वो 16 किलोमीटर था। अब ए ने यहां तक चला तो ए किलोमीटर चला, तो ये कितना हो जाएगा 16 माइनस ए। अब ए का डिस्टेंस कितना है ए, और स्पीड कितनी है एक्स, टाइम कितना लिया उसने 2 घंटे। जब मैं इसको 2 से मल्टीप्लाई कराऊंगा 2x आएगा, यानी कि ये जो डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया इसने 2x distance travel किया। वैसे ही इसका डिस्टेंस कितना है बी वाले का 16 माइनस ए, स्पीड कितनी है y और टाइम कितना है 2। तो जब मैं इनको सॉल्व करूंगा, ए की जगह पे 2x substitute करूंगा इस इक्वेशन से तो इक्वल्स टू 2y, इन दोनों को सॉल्व करूंगा तो आपके पास ये इक्वेशन आएगी। बस सेम कॉन्सेप्ट यहां पे भी लगा है। अब वो सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस कितना है बेटा b है, क्योंकि सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। लेकिन ए ने इतना ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया है, पहले ही वो 16 किलोमीटर चला, फिर उसके बाद वो b kilometre और चला, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा ए का 16 प्लस b। Speed कितनी है x, time कितना लगा उसको 8 घंटे का। B ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया b, speed कितनी है y और डिस्टेंस कितना, टाइम कितना लगा 8। तो इस तरीके से आप इक्वेशन बनाओगे और सॉल्व करोगे, ठीक है, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप लोगों को ये सॉल्व करना था। इस वाले का आंसर नहीं निकाला किसी ने, हाँ निकाल लिया 22,000 और 14,000 है ना। तो अब आपको उनकी मंथली इनकम निकालनी थी, तो मंथली इनकम कैसे करोगे, जब आप इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो x और y की वैल्यू आएगी आपके पास 200, x की वैल्यू आ गई आपके पास 200, x की ही वैल्यू से काम था, है ना। तो x की वैल्यू अगर 200 है तो a वाले की इनकम कितना हो जाएगा 11 इंटू 200, 11 इंटू 200 कितना हो जाता है 22,000, वेरी गुड। और इसकी इनकम कितनी होगी 7 इंटू 200, y value निकालने की भी जरूरत नहीं है, 14,000। तो ए की इनकम है 22,000 और दूसरे की इनकम है कितनी 1400, बस 2200 और 1400 है, इतने कम रुपए, ठीक है, है ना। तो ऐसे करना होता है आपको इन क्वेश्चंस को, ठीक है जी। नाउ अब आप लोगों का ये होमवर्क क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए एंड कमेंट सेक्शन में ये भी बताया करो कि आप लोगों को सेशन कैसा लगा, जो भी चीजें हैं वो सब चीजें बताया करो। कोई अगर आपका इनपुट है, कोई भी चीजें हैं वो जरूर शेयर किया करो हमारे साथ, ताकि हम लोग उस पर काम करें। भैया आज पूरे सेशन में इंटरनेट ने परेशान किया, रिप्ले देखना पड़ेगा। हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। भैया मैथ्स का पोर्टफोलियो बनाना है, कोई आइडिया दे दो। एक बार ही मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट करना, मेरे पास कोई आइडिया होगा तो definitely I will share with you, है ना। बाकी बच्चों vedantu का जो टेलीग्राम ग्रुप है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस सेशन का अगर पीडीएफ चाहिए, जो भी रिलेटेड अपडेट्स होते हैं वो वहां पे डाल दिए जाते हैं। उसके अलावा जो भी बच्चा नया है इस चैनल पे, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे, वीडियो को लाइक जरूर करे एंड सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें। तो पप्पू यादव कह रहे सिंग सॉन्ग, हाँ ठीक है डेफिनेटली। अच्छा, जैसे कि आप लोगों को पता है मैं उत्तराखंड से हूँ, <laughs> तो मैं आज आप लोगों को हिंदी सॉन्ग तो मैंने बहुत सुना है, आज आप लोगों को उत्तराखंड का एक सॉन्ग सुनाऊंगा। क्या बोलते हो, चलेगा?
टेलीग्राम पे भी कनेक्ट कर सकते हो बेटा, यही सेम आईडी है मेरा, टेलीग्राम पे भी यही सेम है, टेलीग्राम प्लस इंस्टाग्राम दोनों पे यही सेम है, यही सेम यूजर नेम है, ठीक है। तो क्या बोलते हो, है ना, अरे thank you so much. क्या बोलते हो, एक पहाड़ी सॉन्ग सुना दूं आप लोगों को, चलो। <clears throat> बैरवे गे गौमा हे सुआ त्यारा बना, बदनाम तू भी वे गई गैल्या म्यारा बना, मेरा भी कॉल छन तुए बिना नी रेणु, मयलाणी च संगीनी भोणी कठण, हो मेरा हे दगड़िया दूर चाली जोला, दुई का दुई है सी खेली मौज मणोला। <laughs> सो I hope आप लोगों को समझ में तो नहीं आया होगा, बट सुन के जरूर अच्छा लगा होगा, है ना। So thank you so much guys, thank you so much, thank you so much, tata bye bye. Comment section में जरूर बताना कि कैसा लगा आप लोगों को session, and bye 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 bye.